बैलेंस मेथड का ही दूसरा नाम लोग पढ़े थे, इसी को हम रिड्यूसिंग बैलेंस मेथड बोलते हैं। रिड्यूसिंग बैलेंस मेथड के साथ साथ इसका नाम रिटर्न डाउन वैल्यू मेथड भी हो सकता है, या फिर हम इसी को और भी डब्ल्यू भी बोल सकते हैं। देखो, जैसे ही टॉपिक शुरू करोगे diminishing balance method diminishing balance method में याद रखिएगा डेप्रिसिएशन चार्ज करना है। जब भी इस पे डेप्रिसिएशन चार्ज करोगे तो याद रखना है कि इसमें प्राइस कौन सा होता है? करंट प्राइस होता है। मेथड अगर फिक्स है तो कॉस्ट प्राइस, मेथड अगर डिमिनिशिंग है तो करंट प्राइस, कॉस्ट प्राइस और करंट प्राइस, याद रखिएगा नाम में डिफरेंस। अगर फिक्स मेथड पढ़ रहे हैं, फिक्स मेथड पढ़ रहे हैं, तो जो क्वेश्चन अभी तक हम पढ़े वो मेथड कौन सा था? फिक्स। फिक्स मेथड में डेप्रिसिएशन चार्ज होता है कौन सी प्राइस पर? कॉस्ट प्राइस पर। कॉस्ट प्राइस का मतलब क्या होता है? जित, जितने में हमने उसे खरीदा उस वाली प्राइस पे, चाहे वो फर्स्ट ईयर हो, चाहे सेकेंड ईयर हो, चाहे वो थर्ड ईयर। दोबारा रिपीट कर रहे हैं, मेथड अगर फिक्स मेथड है तो depreciation first year, second year, third year या कोई भी ईयर चार्ज कौन सी प्राइस पे होगा? कॉस्ट प्राइस पर। फिक्स मेथड कॉस्ट प्राइस, और कॉस्ट प्राइस का मतलब क्या होता है? जिस प्राइस पर हमने उस असेट्स को खरीदा था उसी प्राइस पर। याद हो गया? Diminishing बैलेंस मेथड जैसे ही आया, मेथड जहां चेंज हुआ फिक्स से कौन सा मेथड हो गया अब? डिमिनिशिंग। जहां मेथड फिक्स से चेंज हो गया किसमें? Diminishing में, तो डेप्रिसिएशन चार्ज करोगे कौन सी प्राइस पर अब? तो करंट प्राइस पर। करंट प्राइस का मतलब क्या होता है? जैसे फर्स्ट ईयर, फर्स्ट ईयर है, अभी जस्ट हम मशीन खरीदे तो जो प्राइस अभी हम खरीदे वही मेरा क्या है? करंट प्राइस है, क्योंकि फर्स्ट ईयर में कॉस्ट प्राइस भी वही है, करंट प्राइस भी वही। करंट का मतलब होता है आज उसका कितना कीमत है। तो जस्ट अभी हम अभी प्रॉपर्टी खरीदे तो जब अभी खरीदे तो वही उसका प्राइस है। अब एक साल यूज किए डेप्रिसिएशन लगा, इसके बाद हम सीडी से क्या किए? बीडी किए। तो सीडी से बीडी करने का मतलब कि जो प्राइस आपका बीडी है ना वही तो आपका करंट प्राइस है, क्योंकि खरीदे तो टू कैश, पूरा साल यूज किए तो डेप्रिसिएशन, और परचेस प्राइस से डेप्रिसिएशन माइनस करके तभी तो सीडी आता है ना। इसका मतलब कि करंट प्राइस कौन सा वाला होता है? बीडी वाला होता है। यानी अब आपको एकदम आसान सा तरीका यही होगा कि मेथड अगर कह दे Diminishing तो फर्स्ट ईयर में जितने में खरीदे उसी पे डेप्रिसिएशन लगाओ, और सेकंड, थर्ड, फोर्थ किसी भी साल में किस पर डेप्रिसिएशन लगाओगे, उसके बीडी अमाउंट पे लगाओगे, जो उसका बीडी बैलेंस है उसी पे लगा दोगे। बस यही तुमको ध्यान रखना है। यानी बस एक फंडामेंटल थ्योरी याद रखना है कि फिक्स मेथड अगर है तो depreciation is charge on cost price किसी भी साल, और अगर डिमिनिशिंग है तो इस पे चार्ज करना है करंट प्राइस पर। और करंट प्राइस किसको कहोगे, तो फर्स्ट ईयर में जो कॉस्ट प्राइस होता है, जो खरीदे वही आपका करंट प्राइस है। और सेकेंड ईयर से जब अगले साल में आप गए तो जो आपका बीडी प्राइस है, बीडी को ही हम लोग क्या बोलते हैं, करंट प्राइस बोलते हैं। बीडी ही आपका करंट प्राइस होता है, क्योंकि बीडी कब आता है, कॉस्ट में से डेप्रिसिएशन को माइनस करते हो तभी तो सीडी और बीडी आता है ना। तो इसका मतलब बीडी ही आपके लिए क्या हो जाएगा, करंट प्राइस हो जाएगा। कब से, नेक्स्ट ईयर से, सेकेंड ईयर से, थर्ड ईयर से, ऐसा सिचुएशन होगा। समझ में आ गया? तो इस तरह से हम डेप्रिसिएशन चार्ज करते हैं। अब डेप्रिसिएशन जैसे ही चार्ज करोगे तो एक सिंपल क्वेश्चन पहले हम लेते हैं ताकि आपको डिमिनिशिंग जो है वो समझाया जा सके कि डिमिनिशिंग बैलेंस मेथड में क्वेश्चन को हम कैसे सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन कुछ इस तरह से है, कहेगा आपसे फर्स्ट जनवरी 2018 को एक मशीन हम परचेज किए, खरीद लिए फॉर रुपीज मान लो 80,000। Depreciation is charge at the rate suppose 20% per annum on diminishing balance method on 31st December every year. एकदम सिंपल सा क्वेश्चन ले रहे हैं। बोल रहा है prepare machine account for three years. बस यही क्वेश्चन है आपका। क्वेश्चन में क्या दिया, 1 जनवरी 2018, फर्स्ट जनवरी 2018 को हम एक मशीन परचेज कर लिए। प्राइस, परचेज प्राइस क्या है? 80,000, अस्सी हजार। बोला डेप्रिसिएशन चार्ज कर देना है 20%, 20% पर एनम, मेथड लगा देना है कौन सा वाला? Diminishing. अब फिक्स से मेथड तो चेंज, चेंज हो गया, कौन सा हो गया? Diminishing. Diminishing को ही हम लोग Diminishing बोलते हैं, रिड्यूसिंग बैलेंस मेथड बोलते हैं, रिटर्न डाउन मेथड बोलते हैं, जो भी हो सकता है, ठीक है। कह रहा आपसे थर्टी फर्स्ट दिसंबर को अकाउंट क्लोज होता है हर साल। बोला 3 साल का मशीन अकाउंट बनाइए कि 3 साल का अकाउंट से बना के दिखा दो कैसे बनेगा। क्वेश्चन याद हो गया सबको? 80,000 जनवरी 2018, दिसंबर में अकाउंट क्लोज होगा, 3 साल का अकाउंट बनाना है, कोई दूसरा प्रॉपर्टी नहीं है, कोई सेल नहीं है, कुछ नहीं, एकदम सिंपल क्वेश्चन लिए, क्योंकि मेथड फिर से चेंज हो रहा है इसलिए क्वेश्चन सिंपल ले रहे हैं। अब जैसे ही आपको बोला मशीन अकाउंट बनाइए, इसका मतलब कि अकाउंट बनाने का मतलब है कि हमको क्या करना होगा, पहले लेजर का कॉलम ड्रॉ करना पड़ेगा। अगर आप लेजर का कॉलम ड्रॉ कर रहे हो तो ये हो गया मेरे मशीन अकाउंट का कॉलम, बाकी date particular amount L F J F तो वो तो आप कर ही लोगे आप। अब देखिए क्या हुआ, फर्स्ट जनवरी 2018 को हम मशीन खरीदे, जैसे खरीदोगे तो क्या लिखोगे, टू कैश। कितने का खरीदे थे? 31 दिसंबर जैसे ही आया 2018 में खरीदे थे, तो दिसंबर आते आते कितना रहेगा, 18 ही रहना है। कैलेंडर ईयर कभी चेंज नहीं होता, लेकिन फाइनेंशियल ईयर होता तो यही चीज क्या होता है, चेंज होता है, तो ध्यान रखिएगा डेट के ऊपर भी। जैसे ही यहाँ जाओगे तो फर्स्ट में लगाओगे बाई डेप्रिसिएशन। आपको लिखाए थे कि देखो फर्स्ट ईयर में Diminishing मेथड हो तो फर्स्ट ईयर जो करंट प्राइस होगा कौन सा होगा, फर्स्ट ईयर में जो कॉस्ट है वही उसका क्या होता है, करंट होता है। और जब सेकेंड ईयर या उसके बाद जाते हैं हम लोग तो उसका मतलब कि जो बीडी बैलेंस होता है वही उसका करंट प्राइस होता है, क्योंकि बीडी कब आता है तो कॉस्ट प्राइस में डेप्रिसिएशन माइनस करने के बाद जो आता है उसी को तो हम बीडी कहते हैं। अब फर्स्ट ईयर में कॉस्ट प्राइस 80,000, उसी का कितना लगाओगे 20%, कितना हो गया तो 16,000 रुपया डेप्रिसिएशन लगाओगे, माइनस कर दीजिए, सीडी हो गया कितना, माइनस कर दिए सेम इसी डेट में, यही सीडी इधर आएगा बैलेंस बीडी ये हो गया आपका फर्स्ट जनवरी 2019। अब देखिए फर्स्ट ईयर में कॉस्ट प्राइस ही करंट प्राइस है, तो कॉस्ट प्राइस का ही 20% लगा दिया। सेकेंड ईयर 31 दिसंबर 2019 आएगा तो हम फिर से लिखेंगे बाई डेप्रिसिएशन। अब मेरा करंट प्राइस कौन सा वाला है? ये वाला है ना। फर्स्ट ईयर में कॉस्ट प्राइस ही करंट प्राइस होता है और सेकेंड ईयर से करंट प्राइस कौन सा होगा? ये हो गया बीडी। तो 64,000 का कितना निकालोगे अब आप? 20%। चौसठ हजार का 20% कितना हो गया? 12,800। अब सीडी निकालेंगे, माइनस करो। अब क्या कीजिएगा देखिए, इसमें से इसको माइनस करेंगे तो क्या निकल जाएगा इसका सीडी। कितना निकल गया सीडी? यही सीडी इधर आएगा तो क्या हो गया अब बीडी। तो टू बैलेंस बीडी इक्यावन हजार दो सौ। अगली बार 31 दिसंबर 2020 को जब हम डेप्रिसिएशन लगाएंगे तो फिर हमको बस यही तो याद रखना है ना कि अब करंट प्राइस कौन सा वाला है, ये वाला है। तो हम क्या करेंगे, इक्यावन हजार दो सौ का बीस परसेंट निकालेंगे, दस हजार दो सौ चालीस डेप्रिसिएशन लिख दिए। फिर इससे इसको माइनस करेंगे तो क्या निकलेगा, सीडी। यही सीडी अगले साल के लिए फिर क्या हो जाएगा, बीडी। और फिर अगली बार डेप्रिसिएशन किस पे लगाओगे, तो जो बीडी आएगा उसी का कितना परसेंट, ट्वेंटी परसेंट। तो ऐसे करके आप क्या होते जाएगा, आगे बढ़ते चल जाइएगा। क्या आपको लग रहा है कि इस मेथड में कोई डिफरेंस है? तो देखो जितना आप फिक्स मेथड पढ़े हो, फिक्स मेथड की तरह ही Diminishing balance method भी एकदम सेम टू सेम है हर एंगल पर। सेल करते समय भी वही कहानी, पूरा क्वेश्चन आप कंप्लीट देखोगे पूरा क्वेश्चन एकदम सेम है, अलग देगा भी तो क्या, बस आपको ध्यान रखना है यही चीज जो आपको हम फर्स्ट में लिखा है। फर्स्ट ईयर में कॉस्ट प्राइस ही करंट प्राइस है और सेकंड ईयर से जो बीडी बैलेंस होगा वही इसका कौन सा प्राइस है, करंट प्राइस। और Diminishing balance method जहां आ गया तो हमारा डेप्रिसिएशन किस पर चार्ज होता है, इस पर चार्ज होता है।